कि रेट्स टार्ट पहले बता रहूँ हल्warming तोपिक थोड़ा सा भूरिंग को सकता है यहां पेहले शयक्त नहीं है यहांगे पहले लॉंकक और फिर शॉटकट होगा अपने दो दो मैसरद युथ मैं इस इए आप लॉंग कट बाद में अपन देखते हैं इस बार अपन लॉंग कट की तरफ पहले जाएंगे फिशॉट कट के तरफ जाएंगे ठीक है चलो आओ पहले टॉपिक समझो पॉब्लिक पे खर्चा कौन करता है गवर्मेंट पॉब्लिक मतला गवर्मेंट जहां जहां चाप्टर नंबर एट में पॉब्लिक लिखा है वहां वहां गवर्मेंट चाप देना चापना मतलब लिखना मत समझ लेना माइन में समझ ना सौरी स्लिप अ खर्चा करती है कि एक होता है ऊसका कापिटल एकस्पेंडीच कापिटल एकस्पेंडीचर तो हमने बहुत ही बहुत बेहतरीन एकड्यांपल से सिख़ा है कि जैसे स्वानन की शादी वह 15 लाग या 50 इतने भी में भी वो करने वाले हैं ठीक है डाट अपार्ट वो वन टाइम खर्चा है स्वानन सर की शादी वन टाइम खर्चा है यस ओर नो तो वो यहां आ जाएगा capital expenditure में ऐसा खर्चा जो one time खर्चा है government का भी वैसा खर्चा जो one time मिंखर्चा है वह खर्चा होगा तुम्हारास Capital खर्चा समझ सार बार बार नहीं होता है यह रॉकर होता है रागुलर खर्चा होगा यह जू खर्चा होगा वॐसेशता हके सभड़ी मारे नहीं होता है non recurring खर्चा होता है बार-बार नहीं होता है यह रिकर होता है बार-बार-बार होता है तो इस खर्चे का आप क्या बोलते हैं तो गैस मुझे अभी इतना बताना कि आपको पबलिक एक्स्पेंडिडिचर वेड का मतलब क्लियर है एवरीवान है अपने अल्रेडी देखा था ठीक है लास्त ईंगले बहुत अच्छी तरह से देखा था पबलीक एक्सपेंडिचर मतलब government खर्चा कर रहे हैं गवर्मेंट दो तरह से खर्चा करती है एक खर्चा हो गया तुमारा आपका यह कौन सा खर्चा एक्साथ करोगे तुम कैपिटल खर्चे की भी बात करोगे मैंडम क्यूं क्यूंकि यहां पे हैंडिंग देख धारा क्या है रीजंग फोर ग्रोथ और पब्लिक पे जो खर्चा कर रही है गवर्मेंट तो तो प्रचा पब्लीक पेस्ञा को सकते हैं बोलो, आप क्या सोचते हो, क्या कारण हो सकते हैं, यह सर के शादी का नाम लेते हैं, हस्ती क्यों आता है, बोलो, क्या रीजन हो सकते हैं कि पब्लिक पे खर्चा बढ़ रहा है, बोलो, क्या सकते हैं, बोलो, क्या सकते हैं, अर्बनाइजेशन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, और, बोलो, मैडम, हम ने तो इस तॉपिक पर कान पकड़ा, कुछ नहीं बोल तकते हैं, आपको, कुछ नहीं नमज रहा है, हमें क्या बोला है, इस दाट तो, चलो, ठीक है, अगर नहीं बोल रहे हो, तो, तो, ये सी, एजुकेशन यार, एजुकेशन, एजुकेशन, इंफलेशन, ये सिग्जाक्ली टू, हो, डिमांड किस चीज की, ओके, आजो इधार, पोपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ रही है, गोव्मेंट को खर्चा करना पड़ेगा, अरे, वैक्सीन पे खर्चा, चलो, आजो, ये जो, आपको, इंजेक्शन टोचे ना, गोव्मेंट ने, ठीक है, ये जो, आपको, इ ये ज़्यादा वैक्सीन लगी हो, कि उतना ज़्यादा गोव्मेंट का खर्चा हुआ रहेगा, एक वैक्सीन आपने आपने आपके, चौदा सो रुपे की है, या 780 रुपे के, 780 सौरी, 780 रुपी सामने दिये थे, ठीक है, फर्स ताइम वैक्सीनेशन के, तो, हर एक लो करती है, मतब जो उनके पूराने काम थे, वो करती है, जितना जरूरी है, उतना ही करती है, ऐसी बात नहीं है, गवर्मेंट आज बहुत सारे नौन उब्लिगेटरी फंशन भी करती है, जैसे उन्होंने कोविट के टाइम पे, जितना भी मैनेजमेंट पे खर्चा किया था, जो भी पब्लिक हेल्थ पे जो भी खर्चा करें, गोविट का जो खर्चा था, वो केस पे था, पब्लिक हेल्थ पे खर्चा था, पब्लिक वर्क्स पे खर्चा करती है, पब्लिक वर्क्स मतलब, पब्लिक रिक्रियेशन पे खर्चा करती है, रिक्रियेशन मतलब, और सोश सारी जगाई यह सारी चीज़े होती है पब्लिक वर्क्स ठीक है इंफ्रास्ट्रक्ष्य डवलप करना पब्लिक रिक्रियेशन मतलब कई बार गार्डन्स वगरा होते हैं गवर्मेंट के देखते हो कभी पर सोशल वेलफेर स्कीम्स गवर्मेंट लेकर आती है ताकि आप लोगों की भलाई हो सके सोशल एन इक्रामिक डवलप्मेंट हो सके तो शेल वलफेर स्कीम मतलब मैडब अरे बबाब यह लॉक्डाउन के टाइम पर देख लो जरा कैसी स्कीम लेकर रही ती गवर्मेंट 20,000 करोड उन्होंने स्कीम को लोन बाटा था और हम लोगों का जो नॉर्मल पॉब्लिक तो उनका इंट्रस्ट भी कुछ दो थी मैने के लिए माफ कर दिया गया था मतब जिन्होंने उसी टाइम पर तो इन्होंने घर वगरा के लिए लोन यह तो उनका इंट रही बहुत कम था सानिटाइशन चाहिए हर किती कोई सारी चीते चाहिए हर एक सीटी में वही चीज़ चाहिए यह सव नो उसके कारण खर्चा जादा बढ़ी है कि आज गवर्मेंट से सीमित नहीं है अपने obligatory function के लिए आज गुवर्मेंट नॉन अब्लिकेटरी फंचन दी बहुत सारे परफॉर्म करती है जैसे जैसे की एडुकेशन पब्लिक है पब्लिक वर्क्स रिक्रेशन फैसिलिटी फोचल वेलफेर स्कीम डन ओके जैसे जंदन योजना क्या था वो भी तो आपको सोचल वेलफेर स्कीम दी तो ठीक है कि जीरो जीरो बालन से भी गोवर्मेंट ने आपके लिए अकाउंट खोल के दिया आपको पता है वो गवर्मेंट ने बैंक को हजार रुपे दिये हैं इतने सारे लोगों के मतलब सब्सक्राइब आपने जंदन योजना में अकाउंट ओपन किया जंदन योजना पता है अरी यस और नो सुना है न सुना है ना जीरो बैलन्स अकाउंट को उपन किया था जिसमें लॉगडाउन की टाइम पर कुछ कुछ पैसे भी आए हैं ठीक है तो उसी की बात कर रही हूं तो उन्होंने अपसे बैंक वालों ने पैसे नहीं लिया वह बैंक की तरफ से नहीं था बोस वह हजार रुपे ना बैंकों को गवर्मेंट ने दिये हैं हर इतने लाखों करोड़ों लोगों की तरफ से सोचो ना कितने करोड़ है यार आज की डिट पर आपन आइधिंग वी आराउंड तू वन थर्टी एट करोड सम्टिंग वी आर अन आप्रोक्सिमेटली मैं आपको बता रही हूं ठ लोग तो इतने लोगों ने अगर बैंक अकाउंट ओपन किया तो इतने लोगों का हजार रुपए गवर्मेंट ने बैंक को दिया है गवर्मेंट ने बैंक को दिया है समझ मारा है वो मिनिममम बैलेंस का जो भी कुछ उन बैंक का खर्चा लगता है इसलिए दिया है 139 क्रोर येस माम क्यों देना पड़ता है जब हम अकाउंट ओपन करते है तब अरे बबाब रहता है यार उनका कुछ तो रहेगा ना पॉसिल क्या बोलोगे आप कुछ तो पॉलिसीज रहेगी ठीक है है क् Website अप जब बाइंक अकाउंट ओपन करते हो तो बहुत सारी चीते आपको दी जाती है क्या-क्या दिया जाता है अपको डिबिट कारत दिया जадता है क्या प्रीमें कि थे कुछ गश्चे नहीं लगते क्या बांक को भांक के साफ इसे पैठे है थे सम्झो ना चीद को तो समझो समझ रहे हो ये बहुत था लगते वह चेकड़क पास बूं कितनी सारी चीदे तुम डिमांड कर तो इंटरेंट करते रहते हो यार ठीक है तो यहां पर भी गवर्मेंट का खर्चा ठीक है ओके नौ इंक्रीद इन अर्बनाइडेशन बोला तो अर्बनाइडेशन मतलब मतलब आप ऐसे माइन में धान रहा हो एक मेट्रोपॉलिटिन सीटी जहां पर वेल सारे चीजे वेल एक फैसिलीटीज है बहुंत अच्छी फैसिलीटीज सारी फैसिलीटी तृप आप यहां पर इसीलीटी भेलिग देना या पे पब्ली ट्रांसपोर भी बहुत अच्छे मुंबई का पब्ली रांप लिक्रांपे मूंबई का स्कूल गॉलजेशन अनल झाई पूने या पूने के भी ओविसली ही कोई लड़ाई जगड़ा नहीं है लेकिन गवर्मेंट को डिफेंस एक्सपेंडिचर इंकर करना ही पड़ता है नहीं करें तो तालिबान सब्सक्राइब करने के लिए उसके बाद में डिजास्टर मैनेजमेंट के टाइम पर तो गवर्मेंट यूज अमांट अपन पर खचा करती है अर्फ्वेक फ्लर्ड्स तुनामी यह सब जो भी कुछ आए थे साइकलों इन फाक्ट कोविड के टाइम पर भी जितने पेरिंट्स जैसे आई इसी ए इंसीट्विट में भी निकाला है विदर आम करेक्ट और नॉट यह निकाला है नहीं निकाला मुझे बर आपी एक बर कन फॉर्म करना सी एंसीट्यूट में क्या वास क्रीन ब्लर दिख हुई है या फिर नहीं रहे हैं ठीक है तो उस बच्चों काम फ्री में एड्मिशन देंगे तो ऐसा कुछ है ठीक है डूश चेक टाउट बाट तो अगर कोई होगा तो उसको प्लीज सजेस्ट करो ठीक है ओके नौ यह अर्थ्वेक्स फ्लर्ट साइकलों यह सारे टाइम प हचा होता है ओके नौ इंफलेशन अरे इतनी ज्यादा मेहंगाई बढ़ गई है ठीक है जस्ट लाइक इंडिविज्वल इंडिविज्वल की तरह ही गवर्मेंट भी तो पचेस करती है रहे मार्केट से बहुत सारे गुड़ जन सर्वेसे मैंडम क्या अरे जैसे बहुत ब इंकर इंक्रीदिंग कॉस्ट उनको भी तो मेहंगा पढ़ रहा है ना यस और नो उनको भी तो जो चीज़े पहले कम रेट में मिलती थे आद उनको भी मेहंगाई से मिल रही है इंफलेशन के कारण तो इंफलेशन भी एक रीजन है कि गवर्मेंट का खर्चा बढ़ गया स मतलब रेगूलर इलेक्शन मैंने देखो चीज़े हाइलाइट करके दिये सिर्फ तुमने यह बुक लेके हाइलाइट पॉइंट पे भी ध्यान दिया तुमको सारी चीज़े याद आ जाने है एक्जाम मूमेंट पे इस विड़ बेस्ट पार्ट आप ताइम आपका बहुत का इलेक्शन माता वहां पे रुपीज 55,000 करोड रुपे खर्चे हुए थे समझ हो ओके एट्थ पॉइंट इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट इंडस्ट्रीज के डेवलप्मेंट के लिए भी यूज एफर्ट लेती है गवर्मेंट कुछ स्कीम देन प्रोग्राम बनाती है के इंडस्ट्रीज का डेवलंप्मेंट हो सके जिंड लादा इंडस्री इंडस्ट्रीज का ड forefront कि हमारा देश डेवलप्म हो रहा क्यों कि वह इंडस्टी तुम ही जाघंड अब जरूरा करने पैसा आएका सारी पूरे पीसले सपरे बहूत सब्सक्राइब करते हैं इसलिए हम मौडन गवर्मेंट है तो चलो आजाओ पड़ावट से कहां कहर्चा करते हो क्यों बढ़ रहा तुमारा खर्चा क्यूंकि है पॉप्लेशन बहुत ज्यादा बट रही है दूसरा अर्बनाइजेशन बहुत जादा गया तीसरा थीस्यां की बहूंद एक इस पान ओउटन हैं आज गर के सिरफ पोंट एविक करते धन म३ाफ्थ चक्वेंट दिविजर मैनें इड्यवलेच्ट साफ्य नहें मेरा काम है आज इतना हुआ ठीक है ओक्या है याप डाल एक थे कि ना किसी बच्चे का कोई डाउट मैस हो गया है ठीक है वो स्क्रीन का था ठीक है चलो यह पाट क्लियर है तो एक काम कहते है इसको अपन डिटेल में कली देखते हैं ठीक है भगाते हैं यह टॉपिक को कल मेमोरी टेकनिक बनाओ न यह ट्विक का बनाओ न न मेमोरी टेकनिक थोड़ा एज़ी हो जाएंगा बूरे में प्राम है न ही की जर्द नहीं पड़ता हैं तॉत तब तक कि यहीं पर देल से क्विस्टम से प lugठ ग्सुल Scholars बाब बाइ